प्रिय विद्यार्थियों, BSc part one organic chemistry की क्लास में आज पुनः आपका स्वागत है। अभी हमने पिछले वीडियो लेक्चर में आपको हाइपर कंजुगेशन अर्थात अति संयुग्मन, जिसको हम बेकर नाथन इफेक्ट भी कहते हैं या नो बॉन्ड रेजोनेंस यानी आबंध रहित अनुवाद भी कहते हैं, तथा एरोमेटिसिटी या एरोमेटिकता और हकल्स नियम के बारे में बताया था। आज के वीडियो लेक्चर में हम आपको Inductive Effect क्या होता है या प्रेरणिक प्रभाव हिंदी में कहते हैं इसको, प्रेरणिक प्रभाव क्या होता है तथा इसका उपयोग क्या-क्या है, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो ये जो टॉपिक है वो आपका जो है यूनिट फर्स्ट के अंदर स्ट्रक्चर एंड बॉन्डिंग के अंतर्गत आता है। मैं Dr.B.K.Agarwal पुनः Organic Chemistry की क्लास में बीएससी पार्ट वन की Organic Chemistry क्लास में आपका स्वागत करता हूं। तो जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि आज हम प्रेरणिक प्रभाव या Inductive Effect के बारे में पढ़ेंगे। क्या होता है कि जब दो समान विद्युत ऋणता वाले परमाणुओं के मध्य जो बंध उपस्थित होता है, यदि उनमें कोई पोलैरिटी नहीं है तो ऐसा सहसंयोग बंध अध्रुवीय होगा। तो किस प्रकार के यौगिकों में होता है? जैसे ये हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन्स इस हाइड्रोजन के एटम का शेयर है और एक इसका शेयर है, यानी दोनों को जो है सेंटर में इलेक्ट्रॉन्स, यानी दोनों अध्रुवीय सहसंयोजक बंध हैं। इसी प्रकार से दूसरा अणु जो है लिया है हमने क्लोरीन का। क्लोरीन में भी जो है यदि हम इसका होमोलाइटिक फिशन करें या हेट्रोलाइटिक या इसका फिशन करें तो ये दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, यानी कोई जो है इनके ऊपर किसी भी अणु के किसी भी जो है परमाणु पर जो है भिन्न भिन्न चार्ज नहीं आएगा, यानी दोनों पर समान चार्ज आएगा, यानी इनकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो समान है। यदि हम दो असमान विद्युत ऋणता वाले परमाणु जैसे फॉर एग्जांपल ए और बी लें, जिसमें बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो ए से अधिक है, तो क्या होगा कि बी में जो बॉन्डिंग पेयर है वो बी की ओर आकर्षित रहेंगे जो है, जिससे क्या होगा बी पर थोड़ा सा जो है इलेक्ट्रॉन घनत्व जो है अधिक हो जाएगा, या बी दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि बी पर इलेक्ट्रॉनिक घनत्व जो है वो शिफ्ट हो जाएगा, जिससे वो आंशिक ऋणावेश ऋणावेशित हो जाएगा और ए जो है वो आंशिक धनावेशित हो जाएगा। तो जब दो असमान विद्युत ऋणता वाले यौगिकों में सहसंयोजक बंध बनता है तो इसमें क्या होता है कि जो है एक पर जो है आंशिक धनावेश रहता है, दूसरे पर जो है आंशिक ऋणावेश रहता है। ये फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं जो है क्लोरोइथेन। क्लोरोइथेन में जो है कार्बन कार्बन बंध जो है वो अधिक ऋण विद्युतीय क्लोरीन परमाणु के साथ बंधा हुआ है जो है, जिससे क्लोरीन परमाणु मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये बॉन्डिंग पेयर है वो किसकी ओर, क्लोरीन की ओर आकर्षित रहेगा, और जिससे क्या होगा कि जो कार्बन है वो एक ध्रुवित हो जाएगा या आंशिक धनावेश आ जाएगा। अब इस पर इलेक्ट्रॉनों की जो कमी होगी वो क्या होगा, वो अपने निकटवर्ती कार्बन परमाणु से जो है वो ग्रहण करने की या पूर्ति करने की कोशिश करेगा, तो जिससे क्या है कि उसमें भी जो है आंशिक धनावेश आएगा। तो इस तरीके से जितने भी कार्बन होंगे उनमें सब में जो है थोड़ा-थोड़ा जो है आंशिक धनावेश आ जाएगा। यानी इस क्लोरीन के कारण, क्लोरीन ने क्या किया, इस पर आंशिक, इसने इसको इंड्यूस कर दिया या इसको प्रेरित कर दिया कि भाई तुम अपने इलेक्ट्रॉन्स मेरे को दो क्योंकि मेरे पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है। तो इस प्रकार से एक तरीके से इंडक्शन इसमें पैदा हो जाता है। तो इसी को हम जो है इंडक्शन या, अ, Inductive Effect या Inductive Effect जो है या प्रेरणिक प्रभाव कहते हैं जो है। तो ऋण विद्युतीय क्लोरीन के कारण क्लोरीन का जो सी वन परमाणु है वो आंशिक रूप से धनावेशित हो जाएगा जो है, तथा इसी परमाणु पर इलेक्ट्रॉन की तथा इस परमाणु पर इलेक्ट्रॉन की कमी को जो है वो किससे, सी टू से, यानी इस वाले कार्बन से जो है ये अपनी पूरी करेगा, यानी उसके जो इलेक्ट्रॉन बंध को अपनी ओर आकर्षित करेगा, जिसके फलस्वरूप जो सी टू है, सी वन सी टू बंध भी जो है ध्रुवित हो जाएगा और सी टू पर आंशिक धनावेश आ जाएगा। अतः अणुओं में ऋण विद्युतीय या धन विद्युतीय परमाणु या समूहों की उपस्थिति के कारण जो इलेक्ट्रॉन विन्यास में विक्षोभ या उनमें जो है डिस्टर्बेंस उत्पन्न होता है उसको हम जो है प्रेरणिक प्रभाव कहते हैं। तो इस विक्षोभ को ही जो है हम प्रेरणिक प्रभाव कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है माइनस आई या ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव। इसमें क्या होता है कि जब कार्बन श्रृंखला में इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाला समूह उपस्थित हो तो इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले समूह पर ऋणावेश आ जाएगा जो है, और उसके जो नेबरिंग होगा उस पर जो है धनावेश आ जाएगा। तो जो इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले जो समूह या एटम्स हैं वो कौन-कौन से हैं? एक तो हैलोजन है, fluorine, chlorine, bromine, iodine, nitro समूह है, साइनो समूह है, कार्बोक्सिलिक समूह है, एस्टर समूह है, एल्डिहाइड है, एमाइड है और अमोनियम आयन। ये सभी जो है इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले समूह हैं। अब माइनस आई प्रभाव या ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव क्या होता है? तो यदि कार्बन श्रृंखला में इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने वाले समूह उपस्थित हो तो इलेक्ट्रॉन आकर्षित करने के कारण ऋणावेश आ जाता है। अब इनका जो है घटता हुआ जो है क्रम लेंगे तो सबसे ज़्यादा जो प्रभाव करता है वो अमोनियम, अमोनियम करता है या अमोनियम की जो है जो इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इस पर धनावेशित है तो ये जो नेबरिंग से जो है क्या करेगा, अपने जो है इलेक्ट्रॉनों की पूर्ति करने, यानी इस अपने आवेश की पूर्ति करने के लिए नेबरिंग से जो है इलेक्ट्रॉन्स जो बॉन्डिंग पेयर है वो ले लेगा, जिससे ये सबसे ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोनेगेटिव कहलाता है। इसके बाद है नाइट्रो, फिर है ए, आपका थायो एस्टर, और फिर साइनो, फिर कार्बोक्सिलिक, फिर फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो आइडो, फिर एल्कोक्सी, फिर एल्डिहाइड, फिर थायोल, फिर हाइड्रोक्सी, फिर अमीनो, और फिर उसके बाद आता है एरोमेटिक। तो ये जो है इनकी माइनस आई प्रभाव का घटता हुए क्रम को दर्शाता है, एक सीरीज है इसकी। अब दूसरा जो है प्रभाव है जो है प्लस आई प्रभाव या धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव। यदि कार्बन के सिरे पर इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षी समूह उपस्थित है, यानी इलेक्ट्रॉन को प्रतिकर्षित करने वाला यानी उसको रिपेल करने वाला कोई समूह उपस्थित है या कोई एटम उपस्थित है, तो धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव जो है उत्पन्न होगा। यानी जो इलेक् कार्बन के पास है वो जो है क्या होगा, इलेक्ट्रॉन को रिपेल करता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इसमें इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षी समूह पर धनात्मक आवेश आ जाएगा जो है। इनके उदाहरण हैं मिथाइल समूह, इथाइल समूह, आइसोप्रोपाइल, टर्शियरी ब्यूटाइल, कार्बोक्सिलेट और ऑक्साइड जो है। अब इनके समूहों के जो है प्लस आई के घटते हुए क्रम में हम निम्न प्रकार व्यवस्थित कर सकते हैं। सबसे पहले आता है ऑक्साइड, फिर कार्बोक्सिलेट, फिर टर्शियरी ब्यूटाइल्स और फिर आइसोप्रोपाइल, फिर इथाइल और फिर लास्ट में आता है मिथाइल समूह। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है यानी इनका यौगिकों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, यानी एप्लीकेशन ऑफ Inductive Effect, दोनों के साथ साथ लेंगे, माइनस आई का भी और प्लस आई का भी जो है। तो सबसे पहले हम लिखते हैं एल्किल कार्बोकैटायन का स्थायित्व के ऊपर इनका क्या प्रभाव पड़ता है। तो जो एल्किल कार्बोकैटायन का जो स्थायित्व होता है वो माइनस आई प्रभाव के तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है और जो प्लस आई प्रभाव के समूहों के वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी जैसे जैसे प्लस आई प्रभाव बढ़ेगा समूह पर वो उसका स्थायित्व बढ़ेगा। जैसा कि हम जानते हैं कि जो tertiary butyl, tertiary butyl carbocation है वो सबसे ज़्यादा स्थायी होता है। तो यहाँ हम देखेंगे कि एल्किल समूह पर प्लस आई प्रभाव अर्थात एल्किल कार्बोकैटायन के स्थायित्व का क्रम क्या होगा, तृतीय कार्बोकैटायन वो सबसे ज़्यादा स्थायी होगा, द्वितीय कार्बोकैटायन उससे कम, प्राथमिक उससे कम और मिथाइल जो है सबसे कम। क्यों होगा ऐसा? क्योंकि जो सी एच थ्री समूह है यानी मिथाइल समूह है, इस टर्शरी ब्यूटाइल के बाद तीन मिथाइल समूह लगे हुए हैं, इनका क्या होगा कि हाइड्रोजन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है और ये जो है कार्बन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये बॉन्डिंग पेयर क्या होगा, कार्बन की ओर शिफ्ट रहेगा। कार्बन जो है अपने इलेक्ट्रॉन को किसकी ओर, इस कार्बन की ओर शिफ्ट कर देगा जो है। और इसी प्रकार से ये मिथाइल समूह जो है अपने इलेक्ट्रॉन्स को इसको डोनेट करेगा। तो यहाँ पर जो है ये कार्बन है वो इलेक्ट्रॉन का जो है घनत्व है वो काफ़ी बढ़ जाएगा, जिसके कारण से ये सबसे ज़्यादा स्थायी होता है जो ये। और या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं ये स्थायी क्यों होता है कि ये कार्बोकैटायंस है, ये वाला है ना। अब इसमें क्या होगा कि इसके जो है तीन अतिरिक्त रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, जैसा कि हमने नो बॉन्ड रेजोनेशन में बताया था, उसके कारण से तीन अतिरिक्त बनेंगे, यानी तीन नहीं, एक मिथाइल के कारण तीन और तीन के कारण नौ, नौ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे। जितने ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स होते हैं वो यौगिक जो है या वो कार्बो एनाइन या कैटायन वो सबसे ज़्यादा स्थायी होता है। दूसरा है एल्किल कार्बो एनाइन, पहले कार्बोकैटायन था जो है, अब कार्ब एनाइन, यानी ये इसका विपरीत होगा, अर्थात जो एल्किल कार्बोएनाइन का स्थायित्व होगा वो माइनस आई प्रभाव वाले समूह का तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा और जो प्लस आई प्रभाव वाले एल्किल समूह है उनका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। अर्थात यहाँ पे जो मेथिल कार्बोकैटायन है वो सबसे ज़्यादा स्थायी होगा। क्यों होगा?
ये तो स्थायित्व का क्रम है जो है मेथिल कार्बेनाइन, फिर प्राथमिक कार्बेनाइन, फिर द्वितीयक कार्बेनाइन यानी C H three whole twice C H, फिर तृतीय कार्बेनाइन यानी C H three whole thrice C minus. अब यहाँ पे हम देखें कि इसका जो सी एच थ्री समूह है इसका क्या होता है, प्लस आई प्रभाव होता है। ये अपने इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करेगा जो है, इसी तरीके से ये अपने इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करेगा, इसी प्रकार से ये अपने इलेक्ट्रॉनों को डोनेट करेगा। जब ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो इस पर इलेक्ट्रॉनों का घनत्व तो और बढ़ जाएगा। तो ये तो पहले ही से इस पर ऋणात्मक है, तो जब और ज़्यादा आ जाएगा तो ये और भी ज़्यादा अस्थायी हो जाएगा। यही कारण है कि जो टर्शरी ब्यूटाइल कार्बेनाइन है वो सबसे अधिक अस्थायी होता है। ये मिथाइल में इस तरीके के कोई मिथाइल समूह नहीं है ये अतिरिक्त, तो ये सबसे ज़्यादा स्थायी होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है क्षारों की सामर्थ्य यानी स्ट्रेंथ ऑफ बेसिस, यानी जो क्षार होते हैं उनकी क्षारकता पर प्रेरणिक प्रभाव का क्या प्रभाव पड़ता है। तो इनकी जो क्षारकता है वो प्रेरणिक प्रभाव के आधार पर समझाई जा सकती है। यानी एल्किल समूह के प्लस आई प्रभाव के कारण प्राथमिक व द्वितीयक अमीन की क्षारकता अमोनिया से अधिक होती है। क्यों, अभी हम नीचे जो है आपको बताएंगे कि जैसे ये डाइमिथाइल अमीन है, ये क्या है, डाइमिथाइल अमीन है, तो इस पे दो मिथाइल समूह है, इसका प्लस आई प्रभाव होगा, इसका भी जो है प्लस आई प्रभाव होगा, यानी ये जो है दोनों इलेक्ट्रॉन डोनेंगे, यानी इस पे इलेक्ट्रॉनों का घनत्व बढ़ जाएगा। क्षारों की सामर्थ्य किसके ऊपर डिपेंड करती है, जो है जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी वो उतना ही ज़्यादा जो है क्षारीय होगा। यही कारण है कि जो डाइमिथाइल अमीन है वो सबसे अधिक क्षारीय है, मिथाइल अमीन में एक ही मिथाइल समूह है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा वो इसकी तुलना में कम डोनेट करेगा। और इसी प्रकार से जो अमीन अमोनिया है, अमोनिया में जो है इस तरह का कोई भी मिथाइल समूह नहीं होता, जिससे जो है इसकी जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है वो बढ़ जाए, तो इसके कारण से ये सबसे कम होगा। यही कारण है कि जो डाइमिथाइल अमीन है वो सबसे अधिक क्षारीय है, मिथाइल अमीन उससे कम और अमोनिया जो है उससे कम। तो ये जो है क्षारीय सामर्थ्य का घटता हुआ क्रम दिखाया। नेक्स्ट है कार्बोक्सिलिक अम्लों की सामर्थ्य। किसी भी कार्बोक्सिलिक अम्ल में जो प्रोटॉन जो रिलीज होता है वो उसकी अम्लता को प्रदर्शित करता है। तो जितनी आसानी से जो है प्रोटॉन रिलीज होगा या प्रोटॉन अलग होगा वो उतने ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अम्ल जो है कहलाएगा जो है। यानी अम्लता क्या है कि जो यौगिक या जो कार्बोक्सिलिक अम्ल प्रोटॉन को जितना इजीली देगा वो उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड कहलाएगा। यहाँ पर हम देखते हैं यानी जो कार्बोक्सिलिक अम्लों की सामर्थ्य है वो माइनस आई प्रभाव के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और प्लस आई प्रभाव के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। यहाँ पर जो कार्बोक्सिलिक अम्ल हैं, ये प्रोपियोनिक अम्ल लिया है हमने, इसमें दो, एक सी एच थ्री है, एक सी एच टू समूह है। तो इसमें जो इथाइल समूह है ये ये जब यहाँ पर प्रोटॉन निकल गया उसके बाद नेगेटिव चार्ज आ गया, तो ये क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप वाला है। तो ये जो है प्लस आई प्रभाव के कारण से क्या होगा कि ये जो है अपने इलेक्ट्रॉन के घनत्व को जो है इस कार्बन पर बढ़ा देगा, जिससे कारण से क्या होगा, ये इसको ऑक्सीजन को ट्रांसफ़र करेगा। जब ऑक्सीजन मोर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाएगी ये वाली, तो इसके बीच में यानी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो बंध है वो और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, यानी मजबूत हो जाएगा, जिसके कारण से जो हाइड्रोजन है वो हमारा अभिक्रिया के लिए आसानी से उपलब्ध नहीं हो पाएगा जो है। यही कारण है कि जो प्रोपियोनिक अम्ल है वो कम अम्लीय है। इसी प्रकार से हम एसिटिक एसिड के अंदर देखें तो इसमें एक मिथाइल समूह है, तो ये भी अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और जो इन टर्म जो है किसको, ऑक्सीजन को जो है ट्रांसमिट करेगा जो है। और जब ऑक्सीजन पर अधिक इलेक्ट्रॉन घनत्व होगा तो ये क्या होगा, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो बंध है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, जिससे हाइड्रोजन जो है रिलीज नहीं होगा। फॉर्मिक अम्ल में इस तरह का कोई भी मिथाइल समूह नहीं है, यानी कोई प्रेरणिक प्रभाव का असर नहीं है। तो इसमें जो है ये आसानी से जो है ये वाला जो प्रोटॉन है वो आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। तो यहाँ पर यानी जो प्रोपियोनिक अम्ल है वो सबसे स्ट्रॉन्ग है और फॉर्मिक अम्ल वो सबसे कम है। तो ये जो है, सॉरी मैं दोबारा से इसको एक्सप्लेन करता हूँ जो है, इसमें क्या होगा कि जब ये प्लस आई प्रभाव वाला समूह इस पर उपस्थित है तो वह एल्किल समूह की अम्लता की सामर्थ्य को कम कर देता है जो है। हाँ ठीक है, मैंने बिल्कुल ठीक बताया था। यहाँ पर लिखा है कि एल्किल समूह की प्लस आई प्रभाव का घटता हुआ क्रम और अम्ल की सामर्थ्य का, यानी ये सबसे यानी ये वाला, ये सबसे कम अम्लीय होगा, ये सबसे ज़्यादा अम्लीय होगा, यानी अम्ल की सामर्थ्य का बढ़ता हुआ क्रम है और ये एल्किल समूह के प्लस आई का घटता हुआ क्रम है। बिल्कुल ठीक बताया था मैंने आपको जो है अभी। तो ये सबसे कम स्ट्रॉन्ग, सबसे कम अम्लीय होगा और ये फॉर्मिक एसिड वो सबसे अधिक अम्लीय होगा। तो ये जो है इसके कुछ एप्लीकेशन थे। इसके विपरीत जब माइनस आई प्रभाव वाला समूह कार्बोक्सिलिक अम्ल के साथ जुड़ा हो तो वह अम्ल की सामर्थ्य को बढ़ा देगा। क्यों? क्योंकि जो है ये क्या होगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर, ये फ्लोरीन है, ये फ्लोरीन क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करेगा, यानी इसमें जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच है जो इंटर्म जो है इस यहाँ से अपने नेबरिंग कार्बन से पूर्ति करेगा और कार्बन जो है ऑक्सीजन से पूर्ति करेगा। तो ये जो ऑक्सीजन हाइड्रोजन बंध है वो वीक हो जाएगा, यानी जो हम प्रोटॉन है वो आसानी से जो है हमें अभिक्रिया के लिए उपलब्ध हो जाएगा। यानी जैसे जैसे इसमें जो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव जो है एटम जो जुड़ा हुआ होगा मिथाइल के साथ, वो उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा। तो फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये जो है सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, क्लोरीन उससे कम, ब्रोमीन उससे कम और आयोडीन वाला जो है उससे कम होगा, यानी अम्ल की सामर्थ्य का घटता हुआ क्रम है जो है। अब नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो आता है जो है अल्कोहल की अम्लता। आप लोग जानते ही हैं, जैसा कि जब हम इथाइल अल्कोहल को सोडियम के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो क्या बनता है, सोडियम इथॉक्साइड, यानी वो सोडियम का एक एल्कोक्साइड बनाता है और प्रोटॉन जो है निकल जाता है। यानी प्रोटॉन का निकलना ये दर्शाता है कि जो अल्कोहल हैं वो कैसे होते हैं, अम्लीय होते हैं। तो यहाँ पर हम देखें उस जो इथेनॉल है, इथेनॉल में तो एक ही मिथाइल समूह है जो है, एक ही मिथाइल समूह है जो है, ये वाला जो इथाइल है, और यहाँ पर जो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल है इसमें दो मिथाइल समूह है और टर्शियरी ब्यूटाइल अल्कोहल है इसमें तीन है। तो ये जो है क्या है, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाले यानी प्लस आई प्रभाव वाले समूह हैं। तो ये क्या होगा, ये इसको इलेक्ट्रॉन देगा, ये इसको इलेक्ट्रॉन देगा, ये भी इलेक्ट्रॉन, जो इन टर्म क्या होगा कि जो है इस ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन देगा, जिससे क्या होगा कि ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड जो है वो अधिक मजबूत हो जाएगा या स्ट्रांग हो जाएगा, जिससे जो प्रोटॉन है वो आसानी से नहीं निकल पाएगा। तो यही कारण है कि जो टर्शियरी ब्यूटाइल अल्कोहल है वो सबसे कम अम्लीय होता है, आइसोप्रोपाइल अम्लीय है वो उससे ज़्यादा अम्लीय होता है और इथेनॉल उससे ज़्यादा और मिथेनॉल जो है सबसे ज़्यादा अम्लीय होता है। यानी प्लस आई प्रभाव का ये तो घटता हुआ क्रम दिखाया है जो है, और ये जो है हमने जो है अल्कोहल की अम्लता का क्रम दिखाया है। यानी अल्कोहल की अम्लता का क्रम तो बढ़ता हुआ क्रम है जो है, और आई प्रभाव का जो है घटता हुआ क्रम है। तो ये जो एरो से दिखा रखा है ये जो है प्लस आई प्रभाव का घटता हुआ क्रम है। यानी रिवर्स क्या होगा, ये सबसे ज़्यादा मिथाइल अल्कोहल सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अल्कोहल होगा, ये उससे कम, यानी इथेनॉल आइसोप्रोपाइल अल्कोहल उससे कम और टर्शियरी ब्यूटाइल अल्कोहल जो है सबसे कम अम्लीय होगा। तो ये आज हमारे जो है Inductive Effect या प्रेरणिक प्रभाव के क्या होता है और उसके क्या एप्लीकेशन है इसके बारे में हमने पढ़ा जो है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।